नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है प्रेम विवा करने वाले जोड़ों और साधी करने वाले योगलों से वसिली कर उन्हें बंधक बनाने के आरोप में पुलीस ने दिली की चर्चित एंजी ओ लव कमांडो के चेर्मेन संजोय सच्देओ को गिरफतार कर लिया है उसने कई जोड़ों को सेल्टर हों में बंधक बना कर रखा था जिने पुलीस और दिली महिलायो की टीम ने वहां छापा मार कर छुड़ाया गिरफत में आया आरोपी संजोय सच्देओ आमिर खान के चर्चित कारिक्रम सत्यमेयो जैते में भी आया था संजोय सच्देओ की पूल तब खुली जब एक पीड़िता ने खुद पुलीस को आप बेती सुनाई हुआ यू की महिला आयोग ने कुछ माँ पहले एक लब कमांडो एंजियो में एक प्रेमी जुड़े को रहने के लिए भीजा था उन दोनों ने एक साल पहले साधी का फैसला गिया था लेकिन घर वाले राजी नहीं थे लिहाजा दोनों ने घर से भाग कर साधी का प्लान बनाया उसके बाद लब कमांडो एंजियो में जाकर सरांड लेने की योजना बनाई यूवक यूती बीती बीस दिसंबर को दिल्ली पहुँचे और फोन पर लब कमांडो के संचालक संजोय सचदेव से फोन पर बातचित की उसने उन दोनों को अपने आईडी प्रूफ आदी के साथ साम को मिलने बुलाया दोनों लब कमांडो सेल्टर होम 2860 प्रथम तल गली नंबर पांच चुना मंडी पहाड गंज दिल्ली जा पहुँचे वाँ संजोय ने दोनों को दोनों के फोन बंद करा दिये और साधी कराने के नाम पर उनसे पैसो की मांग की दोनों ने संजोय को बताया कि उनके पास करीब 55,000 रुपय हैं संजोय ने उन्हें प्रोटेक्शन के नाम पर करीब 50,000 रुपय मांग लिए फिर संजोय ने अपने दो आदमी उनके साथ भेजे वहाँ प्रेमी जुड़े ने एक ATM से 40,000 रुपय निकाल कर संजोय को दे दिये वो पैसे उस सुनू नामक सक्स ने आकर संजोय को दिये उसके बाद इन दोनों को वहाँ बंधक बना लिया गया उनके दस्तावेज भी अपने पास रख लिये लेकिन जब आयोग और पुलिस ने वहाँ जाकर लड़की से बात की तो पूरा मामला खुल गया पुलिस को पता चला कि वहाँ उनके अलामा भी तीन जोड़े और बंधक बनाए गये थे चारो यूगलों को पुलिस ने वहाँ से मुक्त कराया और आरोपी संजोई को गिरफतार कर लिया उसके साथ हर्स, मलोहत्रा, सोनू, राजेस और गोबिंदा नामक करमचारी भी आरोपी बनाए गये है मुक्त कराया गये चारो जोड़ों को पुलिस ने अपने सरक्षण में सुरक्षित अस्थान पर भेजा है और पुरे मुआमले की छान बिन की जा रही है वहाँ से मुक्त कराया गये जोड़ों ने खुलासा किया कि आए दिन उनके साथ मार पिट की जाती थी उन्हें बासी खाना दिया जाता था संजोय और उसका इस्टाफ उन लोगों से अपने हाथ पाउं दबवाता था यहां तक कि उनसे मालिस भी करायी जाती थी सबसे बड़ी हरानी की बात है कि उस सेल्टर होम में कोई महिला कर मचारी नहीं है सेल्टर होम में किवल दो कमरे है जिसमें से लड़कियों के कमरे का दरवाजा संजोय के ओफिस में खुलता था पीड़ता ने बताया कि उनके पती से सारा काम कराया जाता था ठक जाने पर उनके साथ गाली गलोच भी की जाती थी मार पीट आम बात थी बिरोद करने पर उनके ऊपर कुत्ते छोड़ दिये जाते थे साम होते ही संजोए और उसका स्टाफ सराप पीता था वहारा आने वाले जोड़ों को भी सराप पीने के लिए बिवस किया जाता था पुलिस अब पुरे मामले की तब तीस में जुट गई है इस मामले में आगे और भी खुला से हो सकते हैं